नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SUNBIK Classes में। आज का वीडियो है प्लेटफॉर्म के new book Bihar SSC practice set volume 2 में दिया हुआ टेस्ट सीरीज नंबर 19। इसमें 150 प्रश्न दिया हुआ है। मैथ और रीजनिंग सेक्शन सभी का इसमें सोल्यूशन किया जाएगा, फुल डिटेल सोल्यूशन किया जाएगा। आप इसे अंत तक जरूर देखें, काफ़ी फायदा करेगा, काफ़ी अच्छे प्रश्नों का संग्रह रहता है। आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि हाल ही में अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में Padmapani life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया? Padmapani life time achievement award से सही आंसर हो जाएगा डी, जावेद अख्तर को दिया गया Padmapani life time achievement award. और सितंबर 2023 में नजमा अख्तर को शिक्षा के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और सितंबर 2023 में ही वहीदा रहमान को Dada Saheb Phalke life time achievement award से सम्मानित किया गया है। और तमिल लेखक अम्बाई को Tata literature live life time achievement award 2023 से सम्मानित किया गया। विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया था, जिनका थीम था a defining year of global health action? सही जवाब हो जाएगा सी, जर्मनी में किया गया था विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन। सितंबर 2023 में जकार्ता इंडोनेशिया में आयोजित 43वां आसियाना शिखर सम्मेलन का मुख्य विषय था आसियान मामले विकास का केंद्र। 15वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया 2023 में। और 16वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 में आयोजन रूस में किया जाएगा। और सितंबर 2023 में अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। 19 से 31 जनवरी तक खेलो इंडिया गेम्स 2024 का आयोजन किस राज्य के 4 प्रमुख शहरों में किए जाएंगे? खेलो इंडिया गेम्स 2024 सही आंसर हो जाएगा ए, तमिलनाडु में किया जाएगा। नवंबर 2023 में किस राज्य सरकार द्वारा हैप्पी नामक योजना का शुभारंभ किया है? हैप्पी नामक योजना का इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, हरियाणा राज्य सरकार ने हैप्पी नामक योजना शुभारंभ किया। हैप्पी का तात्पर्य हरियाणा अंत्योदय परिवार परिवहन योजना से। आपकी बेटी हमारी बेटी योजना हरियाणा राज्य सरकार द्वारा शुभारंभ किया गया था। निम्नलिखित में कौन सा देश ब्रिक्स समूह का सदस्य नहीं है? ब्रिक्स समूह का सदस्य नहीं है। आंसर हो जाएगा बी, श्रीलंका ब्रिक्स का समूह नहीं है। वर्ष 2009 में भारत, रूस, ब्राजील और चीन ने एक नए आर्थिक संगठन ब्रिक्स की स्थापना की थी, ब्रिक्स की स्थापना की थी। और 14 अप्रैल 2021 को दक्षिण अफ्रीका पहली बार शामिल हुआ था। ब्रिक्स का मुख्यालय शंघाई चीन में है और ओपेक का मुख्यालय कहाँ है? तो वियना ऑस्ट्रेलिया में है। टकला मकान मरुस्थल किस देश में स्थित है? टकला मकान सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, चीन में स्थित है टकला मकान मरुस्थल। टकला मकान मरुस्थल मध्य एशिया के झिंजियांग स्वतंत्र क्षेत्र चीन में विस्तारित है। यह दक्षिण के कुनलुन पर्वत तथा पश्चिम उत्तर में पामीर और तियानशान पर्वत से घिरा है। और संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल जो है वो सहारा मरुस्थल है।
संविधान का 103वां संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा भारतीय संविधान के किस किन अनुच्छेदों को संशोधित किया गया था? सही आंसर हो जाएगा बी, अनुच्छेद 15 और अनुच्छेद 16 को संशोधित किया गया था। 124वें संविधान संशोधन विधेयक के माध्यम से संविधान के दो अनुच्छेद 15 के 6 तथा 16 के 6 को जोड़ा गया। इस संविधान संशोधन अधिनियम से पूर्व से आरक्षण सामाजिक एवं शैक्षणिक पिछड़ा वर्ग के आधार मानते हुए जातिगत आधार ही दिया है। जो हम पढ़ते हैं ई डब्ल्यू एस, यही 10% का जो आरक्षण मिला है वो संविधान के अनुच्छेद एक सौ तीनवा है। निम्नलिखित में से वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में विकसित सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, क्रे वन। क्या है? तो क्रे वन है। परम 8000 भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है जिसे सी डैक ने विकसित किया था। परम युवा सेकेंड, परम ईशान प्रत्युष आदि भारतीय सुपर कंप्यूटर है। अमेरिका का जो फ्रंटियर वर्तमान में विश्व का सबसे शक्तिशाली तेज गति से चलने वाला सुपर कंप्यूटर है। इंटरनेशनल मर्लिन अवार्ड से संबंधित कथन कौन सा है वो देखना है। तो यह जादूगरी के क्षेत्र का ऑस्कर कहा जाने वाला पुरस्कार है, बिल्कुल सही। इसको प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय पीसी सरकार जूनियर थे, ये भी सही। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इस पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। गोपीनाथ मुथुक्कड़ यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले दूसरे भारतीय थे। भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गोविंद शंकर कुरूप थे। गोविंद शंकर कुरूप को उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान है। इस पुरस्कार के विजेताओं को 11 लाख रुपये तथा वाग्देवी की प्रतिमा दी जाती है। 31 अक्टूबर 2023 को किसने उड़ीसा के नए राज्यपाल के रूप में शपथ ग्रहण किया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, रघुबर दास। 31 अक्टूबर 2023 को रघुबर दास उड़ीसा के नए राज्यपाल के रूप में शपथ ग्रहण किए हैं और झारखंड के पूर्व सीएम रघुबर दास को उड़ीसा का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है कि निम्न युग्मों को सुमेलित नहीं है, ये हमें देखना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो जापान का तो मुद्रा येन है, ब्राज़ील का मुद्रा रियाल है, चीन का मुद्रा युआन है और इजराइल का मुद्रा जो हमारे पास है वो क्या है? तो न्यू सेकेल है। कौन है? न्यू सेकेल है। आंसर हमारे पास हो जाएगा बी, केवल चार है जो सुमेलित नहीं है। हाल ही में किस भारतीय मूल की लेखक या लेखिका को ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा हमारे पास ए, नंदिनी दास को। भारतीय मूल की लेखिका नंदिनी दास को ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 प्रदान किया गया है। नवंबर 2023 में सलमान रश्दी का पहला life time disturbing the peace award से सम्मानित किया गया है। किसने सीएपीएफ कर्मियों के लिए एक नया ऑनलाइन पोर्टल ई आवास लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा बी, श्री अमित शाह ने। किसने? श्री अमित शाह ने सीएपीएफ कर्मियों के लिए एक नया ऑनलाइन पोर्टल ई आवास लॉन्च किया है। केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सीएपीएफ की कर्मियों को 2024 तक लगभग चौहत्तर परसेंट अनुपात से आवासीय संतुष्टि विवरण की जाएगी। प्रसिद्ध जैन विचारक वर्धमान महावीर का जन्म निम्नलिखित में से किस शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था। कब जन्म हुआ था? तो 540 ईसा पूर्व में जन्म हुआ था, जबकि एनसीईआरटी के अनुसार जो है वो पाँच सौ निन्यानवे है। ए और बी की आय का अनुपात पाँच अनुपात आठ है और उनके खर्चे का अनुपात एक अनुपात दो है। यदि बी का खर्च का अस्सी परसेंट ए की आय के बराबर हो तो ए और बी की बचतों के बीच अनुपात क्या होगा? माना कि ए की आय कितना है तो वो है पाँच एक्स, बी का कितना है तो आठ एक्स, ए का व्यय कितना है तो वो है बाई और बी का व्यय कितना है टू बाई है। अब प्रश्न में कहा है कि टू बाई गुना अस्सी बटा सौ बराबर कितना है, पाँच गुना है, कितना है आय के बराबर है। बी के खर्च का अस्सी परसेंट ए की आय के बराबर हो, यानी ए का आय कितना है पाँच गुना पाँच एक्स है, तो पाँच एक्स के बराबर हो जाएगा। तो आठ बाई बराबर हमारे पास क्या है, आठ बाई पाँच बटा पाँच एक्स, तो एक्स बराबर हो जाएगा आठ बाई बटा पच्चीस हमारे पास एक ही आएगा। अब ए की बचत बटा बी की बचत क्या होगा, ए की बचत बटा बी की बचत हमारे पास आ जाएगा पाँच एक्स में से बाई कर देंगे तो ए की बचत आ जाएगा और बी की बचत आठ एक्स माइनस दो बाई कर देंगे। अब आप मान चलिए रख देते हैं, तो वो मान हो जाएगा पाँच गुना एक्स के जगह पर रख देंगे आठ बाई बटा पच्चीस माइनस बाई बटा आठ गुना आठ बाई बटा पच्चीस माइनस दो बाई। जब यहाँ से करेंगे तो आ जाएगा तीन बटा पाँच बाई बटा चौदह बटा पच्चीस बाई बराबर पंद्रह बटा चौदह। तो ए और बी के बीच अनुपात क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा पंद्रह अनुपात चौदह। क्या हो जाएगा, पंद्रह अनुपात चौदह। सही आंसर हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा सी। यदि ए प्लस एक बाई ए बराबर माइनस छः तो ए क्यू प्लस ए बटा ए क्यू का मान क्या होगा। तो आइए इसे सोल्व करते हैं। A plus one by A के होल क्यूब बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, A cube plus one by A cube plus three A into one by A, A plus one by A हो जाएगा। जब मान रखेंगे A plus one by A के होल क्यूब तो माइनस छः के होल क्यूब बराबर हो जाएगा ए क्यूब प्लस एक वन बटा ए क्यूब माइनस अठारह, ये हो जाएगा माइनस एक सौ अंठानवे बराबर A cube plus one by A cube. Answer हमारे पास क्या आ जाएगा, वो हो जाएगा सी माइनस एक सौ अंठानवे। यदि रीना बारह मोबाइल फ़ोन एक लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ साठ में बेचती है जिनका क्रय मूल्य है चौदह हज़ार छप्पन रुपये प्रति फ़ोन, तो उससे कुल कितना लाभ हुआ। तो सबसे पहले तो हमको क्रय मूल्य निकालना होगा। तो चौदह हज़ार छप्पन गुना हम क्या करेंगे, बारह करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक लाख अड़सठ हज़ार छः सौ बहत्तर रुपया। अब बारह फ़ोन का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा एक लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ साठ, और दोनों में घटा देंगे तो हमारे पास लाभ मिल जाएगा। तो लाभ है एक उन्नीस हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपया। आंसर हो जाएगा हमारे पास ए।
एक विद्यार्थी को उत्तीर्ण होने के लिए 40 परसेंट अंक प्राप्त करना आवश्यक है। उसे एक परीक्षा में 40 अंक प्राप्त हुए और वह 40 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। यानी हमारे पास है परीक्षा में प्राप्त करने योग्य अधिकतम अंक कितना है, अधिकतम तो 100 परसेंट होता है, 40 अंक प्राप्त किया है लेकिन पास होने के लिए 40 परसेंट है, तो 40 परसेंट बराबर हो जाएगा 40 में तो लाया ही था, फिर फेल हुआ कितना में 40 पे, यानी 80 चाहिए था उसे, तो इसलिए 100 परसेंट बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा अस्सी बटा चालीस गुना सौ आ जाएगा कितना दो सौ नंबर। आंसर हो जाएगा हमारे पास होगा सी। किसी प्राकृतिक संख्या को चार, पाँच, छः अथवा सात से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में एक शेष बचता है, वह सबसे छोटी संख्या कौन सा है? प्रत्येक मामले में एक शेष बचता है, तो पहले तो चार, पाँच, छः और सात को क्या करना है, एलसीएम निकाल लेना है। एलसीएम हमारे पास कितना आ गया, तो वो आ गया 420। अब 420 से भागा देंगे उसमें एक शेष बचना था, सबसे छोटी संख्या पूछ रहा है तो सीधे एक इसमें जोड़ दीजिए, यही हमारा आ जाएगा 421, आंसर हो जाएगा ए। निम्नलिखित में कौन सा जो भिन्न है वो पाँच बटा नौ के बराबर है, तो जो हमारे के बराबर नहीं है जो पूछ रहा है, तो अगर इसे देखते हैं एक सौ पाँच बटा एक सौ अंठानवे, तो ये बराबर नहीं है, आंसर हो जाएगा ए। एक कक्षा में अट्ठारह लड़के और कुछ लड़कियां थी। एक परीक्षा में लड़कों के औसत अंक बारह जबकि लड़कियों के चौदह थे। यदि कुल औसत तेरह अनुपात एक थी तो कक्षा में छात्रों की कुल संख्या कितनी थी? माना कि लड़कियों की संख्या एक्स है तो लड़कियों का औसत कितना है चौदह है, लड़कियों के कुल अंक कितना हो गया तो चौदह एक्स हो गया। लड़कों की संख्या कितना है तो अठारह है। अब कह रहा है लड़कों के औसत कितना है तो बारह है, कुल अंक कितना हो जाएगा लड़कों का कुल अंक तो वो हो जाएगा अठारह गुना बारह बराबर दो सौ सोलह। अब औसत अंक दिया हुआ है पूरा का औसत अंक दिया हुआ है तेरह अनुपात एक, तो हम निकाल देंगे कितना चौदह एक्स तो पहले लड़कियों का पूरा था, लड़कों के दो सौ सोलह था, लड़कियों की संख्या एक्स था, लड़का कितना था अठारह था, हो गया कितना एक सौ इकतीस। और यहाँ पर क्या कर देंगे हमें तो एक सौ इकतीस बटा दस इसलिए कर दिए हैं कि तेरह दशमलव एक वहाँ पर है तो एक सौ इकतीस बटा दस हो जाएगा। जब इसे सोल्व करेंगे तो एक्स का मान आ जाएगा बाईस, यानी लड़कियों की संख्या कितनी आ गई तो वो हो जाएगी बाईस। तो टोटल लड़का कितना हो जाएगा, टोटल छात्र कितना बाईस प्लस अट्ठारह बराबर कितना हो जाएगा चालीस। आंसर हमारे पास आ जाएगा ए। इकतीस हज़ार दो सौ पाँच रुपया पर आठ परसेंट वार्षिक दर से दो पूर्णांक तीन बटा चार वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा हमें निकालना है। यहाँ पर P दिया हुआ है इकतीस हज़ार दो सौ पचास, आर बराबर दिया हुआ आठ परसेंट, टी बराबर दो पूर्णांक तीन बटा चार वर्ष दिया हुआ। चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, तो फार्मूला जो हमारे पास होता है वो होता है P into one plus R बटा सौ के पावर टी गुना वन प्लस are Guna T बटा सौ। जब इसे मान रख देंगे हमें तो P into one plus आठ बटा सौ के whole square into one plus आठ गुना तीन बटा चार बटा सौ। आगे जब इसे रखेंगे P का मान भी रख देते हैं इकतीस हज़ार दो सौ पचास गुना एक सौ आठ बटा सौ के होल स्क्वायर इंटू एक सौ छः बटा सौ।
जब इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, अड़तीस हज़ार छः सौ सैंतीस। तो चक्रवृद्धि ब्याज बराबर हमारे पास क्या आ गया, तो चक्रवृद्धि मिश्रण माइनस मूलधन हो जाएगा, तो हमें निकल जाएगा कितना, वो हो जाएगा तिहत्तर सौ सतासी। अड़तीस हज़ार छः सौ सैंतीस में घटा देना इकतीस हज़ार दो सौ पचास, आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। एक वर्षाकालीन दिन में चार सेंटीमीटर वर्षा हुई, एक दशमलव पाँच हेक्टेयर भूमि पर होने वाले वर्षा के जल का आयतन मिलीमीटर क्यूब में कितना होगा, यह हमें निकालना है। तो एच जो है जल की ऊंचाई है कितना, चार सेंटीमीटर, यानी चार बटा सौ कर देंगे तो जीरो दशमलव जीरो चार मीटर हो जाएगा हमारे पास, क्योंकि मीटर क्यूब में पूछ रहा है। तो भूमि का क्षेत्रफल, भूमि का क्षेत्रफल क्या दिया हुआ है, एक दशमलव पाँच हेक्टेयर दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है, हेक्टेयर दिया हुआ है, यानी एक दशमलव पाँच गुना दस हज़ार मीटर के स्क्वायर हो जाएगा, यानी ये हो कितना हो गया, पंद्रह हज़ार मीटर स्क्वायर। अब कह रहा है जल का आयतन क्या होगा, जल का आयतन, तो आयतन हो जाएगा क्षेत्रफल और गुना कितना, ऊंचाई, क्या है ऊंचाई जल का, क्षेत्रफल कितना है पंद्रह हज़ार और जल के जीरो दशमलव जीरो चार हो जाएगा कितना, छः सौ मीट्रिक क्यूब। आंसर हो जाएगा हमारे पास वो क्या हो जाएगा, बी छः सौ। चलिए अगले प्रश्न है जो व्यंजन दिया हुआ है उसे सोल्व करना है। इसका जो आ जाएगा आंसर वो हो जाएगा डी अट्ठाईस। सीधी सीधी कर दीजिएगा, सत्तर बटा पाँच और गुना दस माइनस चार भागा तीन आ जाएगा कितना, अट्ठाईस। पैंतालीस, पच्चीस और पैंतीस का लघुत्तम समापवर्त कितना होगा, तो अगर इस सब का एलसीएम लीजिएगा तो पंद्रह सौ पचहत्तर आ जाएगा आंसर। अगला प्रश्न है कि एक मिश्रण में रेत और रोड़ी का अनुपात सत्रह अनुपात नौ है, जबकि रोड़ी और सीमेंट का छः अनुपात सत्रह है। मिश्रण में रेत और सीमेंट का अनुपात क्या है? एक तरफ हम यहाँ पर क्या लिख लेंगे, तो यहाँ पर रेत, यहाँ पर रोड़ी और यहाँ पर हो जाएगा सीमेंट। रेत और रोड़ी का कितना है, सत्रह अनुपात नौ है, और इसका कितना है तो छः अनुपात सत्रह है। यहाँ पर क्या लिख देना है, यहाँ पर नौ लिख देना, यहाँ पर छः लिख, जो यहाँ पर ये रहता है यही लिख देते हैं। ये हो जाएगा सत्रह गुना छः अनुपात नौ गुना छः अनुपात नौ गुना सत्रह, हमारे पास ये हो जाएगा। जब कह रहा है कि अभिष्ट अनुपात बराबर क्या हो जाएगा, मिश्रण में रेत और सीमेंट का अनुपात पूछा, रेत और ये सीमेंट का, यानी सत्रह गुना छः बटा पूछ रहा है नौ गुना सत्रह, सत्रह सत्रह कट गया, ये तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, दो अनुपात तीन हो जाएगा। आंसर हो जाएगा हमारे पास ए। अगला है ए और बी की वर्तमान आयु का योग सतहत्तर साल है, सात साल पहले ए की आयु बी का दो दशमलव पाँच गुना थी, तो ए की वर्तमान आयु कितनी है? तो माना कि ए की वर्तमान आयु एक्स है, तो बी का कितना हो जाएगा सतहत्तर माइनस एक्स। अब कह रहा है प्रश्न में कि एक्स माइनस सात बराबर हो जाएगा सतहत्तर माइनस एक्स माइनस सात गुना पाँच बटा दो। जब इसे सॉल्व कीजिएगा तो दो एक्स माइनस चौदह बराबर तीन सौ पचास माइनस पाँच एक्स, तो सात एक्स बराबर हो जाएगा तीन सौ चौंसठ, एक्स बराबर हो जाएगा बावन वर्ष। कितना हो जाएगा? डी बावन वर्ष। अगला प्रश्न है कि एक मिश्र धातु में बयालीस परसेंट चांदी थी, यदि मिश्र धातु की मात्रा एक सौ सैंतालीस ग्राम चांदी थी तो मिश्र धातु में दूसरे तत्वों की मात्रा कितनी थी? तो सिंपल सा प्रश्न है, बयालीस परसेंट बराबर कितना दिया हुआ? एक सौ सैंतालीस, तो दूसरा कौन था? अंठावन परसेंट कोई और होगा, तो एक सौ सैंतालीस बटा बयालीस गुना अंठावन कर दीजिए, हमारे पास आ जाएगा कितना? दो सौ तीन ग्राम। आंसर हो जाएगा सी। निम्नलिखित में कौन सा भाज्य संख्या है? इसमें से कौन सा है? तो तिरसठ जो है ये भाज्य संख्या, क्योंकि यह तीन से विभाज्य होगा, जबकि तिहत्तर, तैंतालीस और तिरपन ये अभाज्य संख्या है। हाल ही में आई सी ए आर के वैज्ञानिकों ने किस नदी से में पंगेसियस इकारिया नाम की नई प्रजाति की खोज की है? और इसका सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाएगा बी, कावेरी नदी से खोज की है। कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमा लोगों ने विरोध किया? आंसर हो जाएगा बी, अलाउद्दीन। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमा लोगों ने विरोध किया। खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी ने सिकंदर की तरह विश्व विजेता बनना चाहता था। मुगल सम्राट अकबर ने किस स्थान पर इबादत खाना का निर्माण किया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, फतेहपुर सीकरी में। इबादत खाना की स्थापना कब हुआ था? पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। और इसमें विभिन्न धर्मों के आचार्य आकर धार्मिक प्रश्नों पर वाद विवाद किया करते थे एवं जो सही होता था उसे अंतिम रूप से स्वीकार करते थे। इबादत खाना को हम पूजा गृह के नाम से भी जानते हैं। सर्वप्रथम किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा? आंसर हो जाएगा ए, बी डी सावरकर ने कहा था। आर सी मजूमदार ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह स्वतंत्रता संग्राम नहीं था। और डिजराइली ने कहा था कि यह एक राष्ट्रीय विद्रोह था। टी आर होम्स ने कहा था कि सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष था। और जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू ट्रेलर ने अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू एवं मुसलमानों का षड्यंत्र था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रतीक क्या था? तो था कमल एवं रोटी, कमल एवं रोटी था। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसे फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक माना जाता है? फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक माना जाता है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सेंट साइमन को। फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक सेंट साइमन को माना जाता है। इनका जन्म 17 अक्टूबर 1760 को तथा मृत्यु 19 मई 1825 ईस्वी को हुआ था। आदर्शवादी समाजवाद का प्रवक्ता कौन थे? तो रॉबर्ट ओवेन थे। अब फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने किया था। भारत में समाजवाद के जनक है M N Roy, M N Roy. Birju Maharaj संबंधित है, बिरजू महाराज संबंधित है। आंसर हो जाएगा सी, कथक शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। कथक उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। कथक का उद्भव कथा शब्द से हुआ है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है कथा कहना। इस नृत्य के केंद्र में राधा कृष्ण की अवधारणा मौजूद है तथा कथक उत्तर प्रदेश के ब्रजभूमि की रासलीला परंपरा से जुड़ा हुआ है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। कैलाश मानसरोवर तीर्थ यात्रा के लिए वीजा लेना पड़ता है क्योंकि यह स्थित है। आंसर हो जाएगा बी, तिब्बत चीन में स्थित है। कैलाश मानसरोवर तीर्थ यात्रा के लिए वीजा लेना पड़ता है, यह तिब्बत चीन में स्थित है। बौद्ध साहित्य में मानसरोवर का उल्लेख पृथ्वी पर स्वर्ग तथा अनतप्त के रूप में हुआ है। पशुपतिनाथ मंदिर नेपाल की राजधानी काठमांडू के निकट है और वज्रबाराही मंदिर भूटान में स्थित है। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि निम्न में से किस नदी पर हीराकुंड बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, महानदी पर। यह विश्व का सबसे लंबी नदी बांध है। इसकी लंबाई 4800 मीटर तथा ऊंचाई 160 मीटर है। सतलज नदी पर कौन सा परियोजना है? तो भाखड़ा नांगल परियोजना। और भाखड़ा नांगल बांध संसार का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। चंबल परियोजना चंबल नदी पर है। निम्नलिखित में कौन सा स्थान वहाँ स्थित दर्रे के साथ सुमेलित नहीं है? सही आंसर हो जाएगा सी, जेलेपला जास्कर। जेलेपला जो है दर्रा सिक्किम में स्थित है। यह दार्जिलिंग व चुम्बी घाटी से होकर गुजरने वाला मार्ग है। जेलेपला सिक्किम का लहासा तिब्बत से जोड़ता है। बनिहाल पीर पंजाल में, खारदुंगला लद्दाख पर्वत श्रेणी में, जो जिला बृहत हिमालय में है। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था में औद्योगिक क्रियाओं का मापक है, इसमें क्या सम्मिलित नहीं किया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, गैस एवं जलापूर्ति। गैस एवं जलापूर्ति को औद्योगिक उत्पादन सूचकांक जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था में औद्योगिक क्रियाओं का मापक में शामिल नहीं किया जाता है। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक का आधार वर्ष 2004-5 है और उसे संशोधित करके 2011-12 कर दिया गया है। इसमें शामिल आठ प्रमुख क्षेत्र हैं: रिफाइनरी उत्पादन, विद्युत इस्पात, कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, सीमेंट एवं उर्वरक। निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान अपने प्रवास एवं स्थानीय पक्षियों के लिए जाना जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हरियाणा। हरियाणा राज्य में स्थित सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान अपने प्रवासी व स्थानीय पक्षियों के लिए जाना जाता है। मनुष्य द्वारा सबसे पहले इनमें से किस धातु का उपयोग किया गया था? आंसर हो जाएगा बी, तांबा का उपयोग किया गया था। किस चीज़ का? तो तांबा का उपयोग किया गया था सबसे पहले। नवपाषाण काल में पहली बार धातु का इस्तेमाल मानव ने किया था। तांबा एवं पत्थर के उपकरणों का साथ साथ इस्तेमाल होने के कारण इस कालखंड को ताम्रपाषाण काल कहा जाता है। पुलकेशिन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय नामक शासक खाली स्थान से संबंधित थे। आंसर हो जाएगा डी, चालुक्य वंश से संबंधित है पुलकेशिन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय। बादामी के चालुक्य वंश के वास्तविक संस्थापक पुलकेशिन प्रथम थे और बादामी के चालुक्य वंश के संस्थापक जय सिंह थे। बादामी के चालुक्य वंश का वास्तविक संस्थापक पुलकेशिन थे और वातापी के चालुक्य वंश के संस्थापक जो थे वो जय सिंह थे। वो बादामी और ये वातापी। पुलकेशिन प्रथम ने अपनी राजधानी वातापी को बनाया था।
अगला है, निम्नलिखित में कौन सी पुस्तक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद द्वारा लिखित है? सही आंसर हो जाएगा option C, India wins freedom. India wins freedom पुस्तक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद द्वारा लिखी है गई है। बी द पीपुल के लेखक है नानी पालकी वाला। विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक है ए पी जे अब्दुल कलाम। और गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स पुस्तक के लेखक है अरुंधति राव। बलबन की उपाधि किसने धारण की थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उलूग खान ने। बलबन की उपाधि उलूग खान ने धारण की थी। बलबन का वास्तविक नाम बहाउद्दीन था, वह इल्तुतमिश का गुलाम था। तुर्कान ए चहलगामी का विनाश बलबन ने किया था। अगला प्रश्न है कि पी और क्यू एक कार्य को मिलकर छः दिनों में समाप्त कर सकते हैं। क्यू अकेला इसी कार्य को दस दिनों में समाप्त कर सकता है, पी अकेला इसी कार्य को कितने दिनों में कर सकता है? तो डायरेक्ट इससे कर दीजिएगा, छः गुना दस बटा दस माइनस छः करिएगा, ये हो जाएगा साठ बटा चार बराबर कितना, पंद्रह दिन में। आंसर हमारा हो जाएगा बी। एक व्यक्ति ने एक वस्तु को 1975 में खरीदा तथा 12% के लाभ पर उसे बेच दिया। वस्तु का विक्रय मूल्य क्या था? तो वस्तु का विक्रय मूल्य बराबर हमारे पास हो जाएगा कितना, तो 1975 गुना एक सौ बारह बटा सौ कर देंगे, क्योंकि 12% लाभ पे बेचा गया है तो 2212 हो जाएगा। अगला है, तीन संख्याओं का औसत सोलह दशमलव पाँच है, पहली दो संख्याओं का औसत पंद्रह दशमलव पाँच है, जबकि अंतिम दो संख्याओं का औसत कितना है, अठारह दशमलव पाँच। तो तीनों संख्याएं कौन कौन है? तीसरी संख्या बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, तीसरी संख्या बराबर वो हो जाएगा पंद्रह दशमलव पाँच गुना दो प्लस अठारह अठारह दशमलव पाँच गुना दो माइनस सोलह दशमलव पाँच गुना तीन, तो हो जाएगा इकतीस प्लस सैंतीस माइनस उनचास दशमलव पाँच हो जाएगा हमारे पास कितना, अठारह दशमलव पाँच। तो दूसरी संख्या कितना हो जाएगा, दूसरी संख्या जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास कौन, दूसरी संख्या हो जाएगा अठारह दशमलव पाँच गुना दो माइनस अठारह दशमलव पाँच बराबर हो जाएगा अठारह दशमलव पाँच, यानी इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, यदि ए के पचास परसेंट का अस्सी परसेंट बी के पच्चीस परसेंट के तीन गुने के बराबर है तो ए बी से कितना प्रतिशत अधिक या कम है? प्रश्न में कह रहा ए का पचास परसेंट और गुना कितना हो जाएगा अस्सी परसेंट बराबर हो रहा है जो हमारे पास बी के पच्चीस है, यानी तीन गुना के बराबर, तो बी होगा तीन होगा तो तीन गुना बी गुना पच्चीस इसको लिख सकते हैं। अब हमारे पास जब इसे सोल्व करेंगे तो ए गुना एक बटा दो गुना चार बटा पाँच बराबर तीन गुना बी बटा चार आ जाएगा। यहाँ पर तेरह नहीं बी है। जब इसे सोल्व करेंगे तो ए बराबर आ जाएगा पंद्रह बटा आठ B, A greater than B हो जाएगा। तो ए माइनस बी बराबर कितना हो जाएगा, पंद्रह बी बटा आठ माइनस बी बराबर सात बी बटा आठ। तो अभीष्ट प्रतिशत बराबर जो हमारे पास आएगा वो सात बी बटा आठ गुना सौ बटा बी बराबर सात सौ बटा आठ परसेंट बराबर हो जाएगा सतासी दशमलव पाँच परसेंट। आंसर हो जाएगा सी।
निम्न में कौन सी संख्या परिमेय है? कौन सी संख्या है जो परिमेय है? तो अगर 128 के पावर हम क्या करते हैं, 128 को हम लिख सकते हैं पावर एक बटा सात लिख सकते हैं, एक सौ अट्ठाईस को लिख सकते हैं दो के पावर सात के पावर एक बटा सात, सात सात कट जाएगा यानी दो, तो दो हमारा एक जो है परिमेय संख्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए। 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी जिसकी चाल 60 किलोमीटर पर आवर है, एक सिग्नल पोस्ट को पार करने के लिए कितना समय लेगी? तो समय बराबर होता है दूरी बटा चाल। तो पहले जो हमारे 60 किलोमीटर पर है उसको हम बदल लेंगे कितने है मीटर पर सेकंड में, और 200 दिया हुआ भी है, तो समय बराबर हो जाएगा कितना, दूरी बटा चाल, यानी हो जाएगा हमारे पास 200 गुना अट्ठारह बटा साठ गुना पाँच बराबर बारह सेकेंड। आंसर हो जाएगा बारह सेकेंड, क्योंकि दूरी कितना है 200 मीटर जितनी रेलगाड़ी लंबी है। नरेश और सुपर्णा की वर्तमान आयु का अनुपात सात अनुपात तीन है। अब से तीन साल बाद उनकी आयु का अनुपात दो अनुपात एक होगा। नरेश की वर्तमान आयु खाली वर्ष में क्या है? माना कि नरेश और सुपर्णा की वर्तमान आयु क्रमशः कितना है, तो सात एक्स है और तीन एक्स है। अब प्रश्न में क्या कह रहा है कि सात एक्स प्लस तीन बटा तीन एक्स प्लस तीन बराबर कितना हो जाएगा, दो बटा एक। सात एक्स प्लस तीन बराबर छः एक्स प्लस छः हो जाएगा, तो सात एक्स बराबर हो जाएगा छः एक्स, सात एक्स माइनस सॉरी छः एक्स बराबर हो जाएगा छः माइनस तीन, तो एक्स बराबर हो जाएगा तीन। नरेश की वर्तमान आयु कितना है, तो सात एक्स बराबर सात गुना तीन बराबर इक्कीस वर्ष। आंसर हो जाएगा हमारे पास वो है सी। एक थैले में लाल गेंद और हरी गेंद का जो अनुपात है वो कितना है, पंद्रह अनुपात छब्बीस। यदि थैले में बारह हरी गेंद और डाल दी जाती है तो लाल गेंद तथा हरी गेंद का अनुपात एक अनुपात दो हो जाएगा। थैले में कितनी लाल गेंद है, पंद्रह और छब्बीस था, कितना था, पंद्रह एक्स और छब्बीस एक्स। अब प्रश्न में कह रहा है कि पंद्रह एक्स बटा छब्बीस एक्स और उसमें क्या क्या है, थैले में बारह और हरी गेंद, यानी बारह जोड़ देंगे तो हो जाएगा कितना, एक बटा दो। यहाँ से एक्स के मान निकल गया तो तीन हो गया। तो लाल गेंद कितनी हो जाएगी, लाल गेंद पंद्रह गुना तीन हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह एक्स है तो ये हो जाएगा पैंतालीस आंसर। आंसर जो हो जाएगा हमारे पास वो हो जाएगा ए। एक यात्री अपने यात्रा की कुल दूरी का दो बटा पाँच भाग पैदल तय करता है और शेष एक तिहाई भाग बस से तय करता है। उसकी यात्रा के शेष बचे दूरी का भिन्न में मान क्या होगा? तो माना कि कुल दूरी कितना है, तो वो है पाँच इकाई है। पैदल कितना तय करता है, तो वो है दो इकाई। शेष कितना बच गया, तो पाँच माइनस दो बराबर तीन इकाई बच गया। अब बस से तय की गई दूरी कितना है, तीन गुना एक बटा तीन बराबर एक इकाई, क्योंकि कह रहा है कि शेष का एक तिहाई भाग, शेष का एक तिहाई है, ये ध्यान दीजिएगा, एक इकाई। तो शेष दूरी कितना बच गया, तो वो हो जाएगा पाँच माइनस दो प्लस एक बराबर दो हो गया। भिन्न बराबर हमारे पास क्या होगा, दो बटा पाँच हो जाएगा। आंसर हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु का अंकित मूल्य 432 है, जब एक दुकानदार अंकित मूल्य पर 20% छूट देकर उसे बेचता है तो 35% लाभ अर्जित करता है, उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? तो मानक के अंकित क्रय मूल्य बराबर क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य, अंकित मूल्य गुना सौ माइनस छूट परसेंटेज बटा सौ प्लस लाभ परसेंट बराबर चार सौ बत्तीस गुना सौ माइनस बीस बटा सौ प्लस पैंतीस बराबर हो जाएगा चार सौ बत्तीस गुना अस्सी बटा एक सौ पैंतीस। हमारे पास आंसर आ जाएगा दो सौ छप्पन, क्या हो जाएगा बी। वाहन गैराज घोड़े, आंसर हो जाएगा कौन सा, तो वो हो जाएगा डी, अस्तबल हो जाएगा। वहाँ कहाँ रहता है गैराज में, तो घोड़ा कहाँ रहेगा, अस्तबल में। अगला है एफ दो सौ सोलह एल, उसके बाद क्या होगा, तो यहाँ पर करते हैं कि एफ का छः है और छः के होल क्यूब करते हैं तो दो सौ सोलह आ जा रहा है। एल बराबर क्या होता है बारह, बारह के होल क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा सत्रह सौ अट्ठाईस हो जाएगा। क्या हो जाएगा सत्रह सौ अट्ठाईस, आंसर हो जाएगा बी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। माउस के पी एस टी और इस तरह किससे अरेंज किया हुआ है, तो एम से हम प्लस दो नहीं माइनस अगर दो कर रहे हैं तो यहाँ पर आ रहा है के, उसी तरह ओ से प्लस एक कर रहे हैं तो पी, और क्या कर रहे हैं यू से माइनस दो कर रहे हैं तो आ रहा है एस, और उसके बाद कर रहे हैं एस को किसे प्लस एक से तो आ रहा है टी, और ई को माइनस दो करेंगे तो आ जाएगा सी। उसी तरह अगर इस सीरीज में करेंगे माइनस दो प्लस एक माइनस दो प्लस एक तो लाइट का हमारे पास आ जाएगा कौन सा, तो वो हो जाएगा डी। यदि अनदर शब्द को सभी अक्षरों को वर्णानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित किया जाए तो इस प्रकार निर्मित शब्द में बाएं सिरे से चौथे अक्षर और दाएं सिरे से दूसरे अक्षर के बीच अंग्रेजी वर्णमाला श्रृंखला के कितने अक्षर होंगे। तो अगर अनदर को लिखते हैं तो कैसे लिखेंगे, ए ई होगा, फिर एच होगा, फिर एन होगा, फिर ओ होगा, फिर आर होगा। बाएं से चौथे कह रहा है, बाएं से चौथे कौन सा है, एन है, और उसके बाद कह रहा है दाएं सिरे से दूसरे अक्षर क्या होगा, वो आर होगा। इन दोनों के बीच में कौन सी संख्या आ रहा है, अंग्रेजी वर्णमाला एन और आर के मध्य जो वर्णमाला में है वो कितने, तीन अक्षर होते हैं। कितने अक्षर होते हैं, तीन अक्षर होते हैं। तो आंसर हो जाएगा हमारे पास सी होंगे, क्योंकि प्रश्न में बीच में अंग्रेजी वर्णमाला की श्रृंखला पूछ रहा है, ना कि इसके श्रृंखला का। अगला प्रश्न ब्लड रिलेशन का है, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, पी एस की माँ है। निम्नलिखित में कौन सी फसल भारतीय मूल की नहीं है, कौन सी फसल? सही जवाब हो जाएगा बी, मक्का है। कौन सा है, तो वो है मक्का। मक्का भारतीय मूल की फसल नहीं है, मक्का भारत में पुर्तगाली द्वारा लाया गया है। आलू भी भारत में पुर्तगाली द्वारा लाया गया था। गन्ना का जन्मस्थल भारत में है।
भारत में चीनी का सर्वाधिक मिल महाराष्ट्र में स्थित है। केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी कौन है? आंसर हो जाएगा बी, मंत्रिमंडल सचिव। केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी होता है वो है मंत्रिमंडल सचिव। महान्यायवादी भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है और इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। भारत का संवैधानिक प्रमुख राष्ट्रपति होते हैं और भारत के संविधान का रक्षक उच्चतम न्यायालय। भारत में राजनैतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत कौन है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, जनता। भारत में राजनीतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत जनता है, क्योंकि भारत का संविधान आरंभ होता है हम भारत के लोग से। निम्न में कौन भारत में संघ राज्य संबंध से संबंधित नहीं है? आंसर हो जाएगा डी, इंद्रजीत गुप्ता समिति। इंद्रजीत गुप्ता समिति का गठन उन्नीस सौ अंठानवे में चुनाव सुधार एवं जनप्रतिनिधियों के कानून उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन हेतु सुझाव देने के लिए किया गया था। बाकी सरकारी आयोग, राजमन्नार समिति और पुंछी आयोग, ये सभी जो है वह संघ राज्य संबंध से संबंधित है। इंडो चाइना को किस देश ने अपने उपनिवेश के रूप में विकसित किया है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, फ्रांस। इंडो चाइना को फ्रांस देश ने अपने उपनिवेश के रूप में विकसित किया है। इंडो चाइना तीन देशों से मिलकर बना है। ये तीन देश है वियतनाम, लाओस और कंबोडिया। इसका गठन वर्ष अठारह सौ सतासी ईस्वी में फ्रेंच इंडो चाइना का गठन किया गया था। हो ची मिन्ह ने वर्ष 1930 में वियतनामी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किया था। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, युगोस्लाविया में। कहाँ हुआ था? तो युगोस्लाविया में हुआ था। गुटनिरपेक्ष आंदोलन भारत के जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के गमाल अब्दुल नासिर तथा युगोस्लाविया के मार्शल टीटो एवं घाना के एनक्रूमा के द्वारा आरंभ किया गया था और इसकी स्थापना जो हुआ था उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। हंगरी की राजधानी है, सही जवाब हो जाएगा बी, बुडापेस्ट। हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है और ये उन्नीस सौ अठारह में स्वतंत्र हुआ था। और यमन की राजधानी जो है वो सना है। यमन की राजधानी जो है वो सना है। अब पोलैंड की राजधानी कहाँ है? पोलैंड की राजधानी जो है वो वार्सा है। और बीना कहाँ की राजधानी है? तो बीना जो है वो राजधानी है कहाँ की? ऑस्ट्रिया की राजधानी है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है ये बताना है। तो आइए देखते हैं कौन सा कथन सही है। तो आंसर होगा बी, कुटिल लिपि को सिद्ध मातृका लिपि के नाम से जाना जाता है। कुटिल लिपि को सिद्ध मातृका लिपि के नाम से जाना जाता है, यह कथन सत्य है। कुटिल लिपि गुप्त लिपि की ही परिवर्तित रूप है जिसे न्यून कोणीय लिपि या सिद्ध मातृका लिपि के नाम से जाना जाता है। गुरुमुखी लिपि को सिखों के दूसरे गुरु गुरु अंगद देव के द्वारा लिपि का विकास किया गया था। और तेलुगु एवं कन्नड़ लिपियों का वर्णन चालुक्यकालीन अभिलेखों से मिलता है। ग्राम पंचायत के सरकारी पदाधिकारी कौन है? आंसर हो जाएगा बी, पंचायत सेवक। ग्राम पंचायत के सरकारी पदाधिकारी पंचायत सेवक होते हैं। कोई गांव या निकटस्थ गांवों के समूह या उसका कोई भाग ग्राम पंचायत क्षेत्र घोषित किया जा सकता है जिसकी जनसंख्या यथासंभव सात हजार के निकटतम होती है। ग्राम सभा का विभाजन किसमें किया जाता है? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, वार्डों में। ग्राम सभा का विभाजन वार्डों में किया जाता है। प्रत्येक वार्ड अपना एक प्रतिनिधि चुनता है जो वार्ड और पंच के नाम से जाना जाता है। ग्राम पंचायत एक पंचायत क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की सभा होती है।
भारत के किन राज्यों या क्षेत्रों के किसानों ने खेती के आधुनिक तरीकों को सबसे पहले प्रयोग किया? आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा सी, पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश ने। 1960 के दशक के अंत में एक क्रांति की शुरुआत की गई थी और उस क्रांति के कारण कुछ पर्यावरणीय एवं पारिस्थितिकीय संकट भी उत्पन्न हो गए थे। भारत में हरित क्रांति के जो जनक है वो एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है और ये हरित क्रांति की शुरुआत हुआ था कहाँ? पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण एवं प्रशासनिक विकेंद्रीकरण की सिफारिश कौन सी समिति ने किया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बलवंत राय मेहता समिति। बलवंत राय मेहता समिति का गठन सामुदायिक विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन एवं राष्ट्रीय विस्तार सेवा उन्नीस सौ तिरपन के अध्ययन के लिए किया गया था। पंचायती राज व्यवस्था में सुधार हेतु गठित समितियां हैं। अशोक मेहता समिति का गठन किया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर में और जी बी के राव समिति के गठन किया गया था उन्नीस सौ पचासी में। एल एम सिंघवी समिति का गठन किया गया था उन्नीस सौ छियासी में। भारतीय डाकघर के लोकप्रिय योजना किसान विकास पत्र की परिपक्वता अवधि कितने महीने की है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, एक सौ तेईस महीने का है। पहले किसान विकास पत्र की परिपक्वता अवधि एक सौ चौबीस महीना था। किसान विकास पत्र पर देय ब्याज सात दशमलव जीरो जीरो प्रतिशत है। इससे पहले इस पर ब्याज दर छः दशमलव नौ था। योजना अवकाश की अवधि का संबंध है। सही आंसर हो जाएगा बी, उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर तक। तीसरी पंचवर्षीय योजना की समाप्ति वर्ष इकतीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ को हुई और चौथी पंचवर्षीय योजना की शुरुआत एक अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर को प्रारंभ हुआ। अतः उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर का समय योजना अवकाश के रूप में जाना जाता है। पंचायतों से संबंधित भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? आंसर हो जाएगा डी, टोटल उनतीस विषय हैं ग्यारहवीं अनुसूची में। नगरपालिका को बारहवीं अनुसूची में वर्णित है, जिसमें कितना विषय है? तो अठारह विषय है। भारत का सबसे पुराना नगरपालिका मद्रास नगर निगम है। आइए विषम संख्या को चुनते हैं। विस्मरण, अभिसारी उत्पादन, अपसारी उत्पादन, संज्ञान। आंसर हो जाएगा ए, विस्मरण। अभिसारी उत्पादन, अपसारी उत्पादन और संज्ञान ये सभी समानार्थी शब्द है, जबकि विस्मरण अन्य शब्दों से भिन्न है। अगला प्रश्न देखते हैं, ये किस तरह संबंध है। नौ प्लस छब्बीस अगर करते हैं तो पैंतीस होता है। इसे ग्यारह माइनस छब्बीस को ग्यारह प्लस छत्तीस करेंगे तो सैंतालीस हो जाएगा। यह एक अभाज्य संख्या है। तेरह माइनस अगर बयालीस करते हैं, यानी तेरह प्लस बयालीस माइनस नहीं, तेरह बयालीस को करते हैं पचपन और सात प्लस अठारह पच्चीस। सभी विभाज्य हो रहा है, लेकिन सभी संख्या है जो युग्मों का योग है जो पाँच से विभाज्य हो रहा है, लेकिन सैंतालीस यह एक अभाज्य संख्या है। तो आंसर हमारे पास जो आ जाएगा वो हो जाएगा बी। राहुल की आयु शशि से अधिक है, लेकिन कविता जितनी अधिक नहीं। कविता की आयु शशि और अशोक दोनों से अधिक है। अशोक की आयु शशि से कम है, लेकिन मोनिका से अधिक है। उनमें से सबसे छोटा कौन सा है? जब इसे हम निकालेंगे तो सबसे जो बड़ी हो जाएगी वो हो जाएगी कविता, उसके बाद राहुल, उसके बाद शशि, उसके बाद अशोक, उसके बाद क्या हो जाएगा मोनिका। हमारे पास आंसर कौन सा आ जाएगा? ए, सबसे छोटी है मोनिका।
चलिए, संख्याओं को उसके घटक अंकों में विभाजित किए बिना पूर्ण संख्याओं पर गणितीय संक्रियाएं की जानी है। जैसे उदाहरण के लिए तेरह संख्या पर तेरह गणितीय संक्रियाएं करना है। तो आइए देखते हैं, नौ चार पचासी छः पाँच इकतालीस। अगर नौ के स्क्वायर करते हैं प्लस चार करते हैं तो इक्यासी प्लस चार क्या होगा, पचासी। छः के स्क्वायर प्लस पाँच करते हैं तो इकतालीस हो जाएगा। उसी तरह अगर हम इन सबको करते हैं तो अठेठ चौसठ नहीं, एक का नहीं तीन का करेंगे, तीन तिया के नौ प्लस नौ क्या हो रहा है, अट्ठारह हो रहा है, तो ये नहीं हो रहा है। एक को करेंगे, एक के स्क्वायर प्लस चार बराबर कितना हो जाएगा, पाँच। आंसर हमारा आ जाएगा सी। एक निश्चित कूट भाषा में सूट को इतना लिखते हैं तो कलर को इतना, तो ओशियन को क्या लिखेंगे, तो एस का जो विषम होगा वो क्या है, एक लिखा गया है, और एच का क्या लिखा गया है, सम लिखा गया है, यानी जीरो। उसी तरह विषम सम का वो किया गया है, एक जीरो एक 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 किया गया है, विषम होगा इसका ओ का, यानी जिस प्रकार स्थानीय मान विषम संख्या है उसे एक से और जिसका स्थानीय मान सम संख्या है उसे जीरो से कूट किया गया है। तो उसी तरह अगर हम करते हैं, अगर ओ को है तो वो विषम है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। फिर यू की अगर बात करते हैं तो ये भी विषम में है, तो इसका करेंगे ए। जैसे एस क्या है, विषम है, क्योंकि एस उन्नीसवें स्थान पे है इसलिए विषम है, इस तरह किया गया है। अगला ओशियन को अगर हम करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा, इसमें सभी लगभग विषम है, एन खाली सम संख्या पर है, तो इसका जो आंसर हमारे पास हो जाएगा वो वन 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 और लास्ट में जीरो आंसर हो जाएगा सी। प्रश्नवाचक के स्थान पे कौन सी संख्या आएगी हमें ये देखना है प्रश्नवाचक पे, तो ये आ जाएगा बेरासी या प्लस क्या है, क्या करेंगे तो हमारे पास कुछ आएगा। उसके बाद इसमें एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस से एक सौ बयालीस की बात देखते हैं, प्लस तेईस है, एक सौ बयालीस से एक सौ अड़सठ छब्बीस है, एक सौ अड़सठ से एक सौ संतानवे क्या है, उनतीस है, यानी इसमें से प्लस प्लस तीन गया है तो इससे कर देंगे तो ये बीस हो जाएगा, यानी एक सौ उन्नीस में बीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, निन्यानवे। आंसर हमारे पास आ जाएगा बी। एक सौ बिरासी नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा सी। एक सौ चौरासी की, अरे सॉरी, बिरासी नंबर प्रश्न, तिरासी के अगर देखते हैं क्या लिखा गया, एस को एस और पी में देखिए किस तरह संबंध है, एस पी ए एन के, यहाँ पर है पी एस एन ए के। अगर देखते हैं तो पी इधर क्या, एस इधर क्या, ए इधर, एन की है और के को डायरेक्ट लिखा है। उसी तरह T H R O W को लिखेंगे, इधर एच हो जाएगा, इधर टी हो जाएगा, इधर ओ हो जाएगा, इधर आर हो जाएगा, ए डब्ल्यू डायरेक्ट लिखा जाएगा, S T O R W, कौन सा आंसर हो जाएगा, डी। यदि एंशियंट को इतना, नेचर को इतना कोड लिखा जाता है तो ट्रेन को किस कोड में लिखा जाएगा, तो पूरे जो जो ए को दो लिखा गया, एन को पाँच लिखा गया, सी को एक लिखा गया है, आई को छः लिखा गया। उसी तरह अगर इस ट्रेन से कर देंगे टी को क्या लिखा गया है, तो टी को नौ लिखा गया है, यानी नौ से शुरू हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी।
अगला प्रश्न है, यदि ब्लू को ये लिखा जाता है तो बल्ब को किस रूप में लिखा जाएगा? तो यहाँ पर देखिए बी एल यू ई को किस तरह लिखा गया है, E U B L, L को सॉरी एल को क्या कर दिया गया है, एल को यहाँ किया है, बी को यहाँ किया है, यू को यहाँ किया है और ई को यहाँ किया है। उसी तरह अगर बी यू एल बी को लिखते हैं तो पहले तो बी को यहाँ उतार देंगे, एल को यहाँ उतार देंगे, यू को क्या कर देंगे सबसे लास्ट में, अब बी को यहाँ, बी एल बी यू होगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी। एक निश्चित कूट भाषा वाला का क्या आंसर हो जाएगा, ट्रैवल को किस प्रकार लिखा जाएगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। उस विकल्प का चयन करें जो आकृति में प्रश्नवाचक के स्थान पे आएगा। आइए देखते हैं किस तरह है। अगर हम पहला को देखते हैं तो अट्ठारह माइनस सात करते हैं तो कितना आ रहा है ग्यारह, और फिर ग्यारह के स्क्वायर कर देते हैं तो एक सौ इक्कीस आ रहा है। उसी तरह पैंतालीस माइनस पच्चीस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा सत्रह, सत्रह के स्क्वायर करेंगे तो दो सौ नवासी, चौवन माइनस छत्तीस करेंगे तो कितना आ जाएगा अट्ठारह, और अट्ठारह के अगर स्क्वायर करते हैं तो तीन सौ चौबीस। ऑप्शन में भी देख लीजिएगा स्क्वायर किसका है तो तीन सौ चौबीस जो है अट्ठारह के स्क्वायर है। अट्ठासी नंबर की अगर हम बात करते हैं आंसर हो जाएगा ए। नवासी नंबर के सांप सरीसृप जहरीले, तो यहाँ पर से हो जाएगा कि जो सरीसृप होगा उसी के अंदर सांप आएगा। अगर इसको हम सरीसृप कहते हैं इसके अंदर जो होगा वो सांप। अब कुछ सांप जो है जहरीला होता है और कुछ जहरीला नहीं हो भी होता है, तो हो जाएगा ये जहरीला। आंसर हमारे पास हो जाएगा वो होगा बी। चलिए, पति पत्नियां और शिशु, पति हो गया, ये पत्नियां हो गया और ये शिशु हो गया, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। वुड के आदेश पत्र का संबंध निम्नलिखित में किस सुधार से था? आंसर हो जाएगा सी, शिक्षा से था। वुड के आदेश पत्र का संबंध शिक्षा सुधार से था। बोर्ड ऑफ कंट्रोल के प्रधान चार्ल्स वुड ने उन्नीस जुलाई उन्नीस जुलाई अठारह सौ चौवन को भारतीय शिक्षा पर एक व्यापक योजना प्रस्तुत की, जिसे वुड डिस्पैच कहा जाता है। वुड डिस्पैच की घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा को मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी उन तीन नदियों में से एक नहीं है जिनका पारस्परिक प्रभाव उत्तर भारतीय मैदानों के निर्माण के लिए उत्तरदायी है? आंसर हो जाएगा डी, गोदावरी। गोदावरी तीन नदियों में से एक नहीं है जिनका पारस्परिक प्रभाव उत्तर भारतीय मैदानों के निर्माण के लिए उत्तरदायी है। गोदावरी जो है वो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है और कितनी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। निम्नलिखित में किस केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दिल्ली में। दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा है। दिल्ली विधानसभा में कितना है? सत्तर सदस्य है। कितना है? सत्तर सदस्यों का प्रावधान है। पुडुचेरी विधानसभा में तीस सदस्यों का प्रावधान है पुडुचेरी में। हीनयान और महायान किस धर्म के पंथ है? आंसर हो जाएगा ए, बौद्ध धर्म के पंथ है। बौद्ध धर्म में अठारह संप्रदाय में मुख्यतः हीनयान और महायान संप्रदाय है। द्वितीय बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म में दो गुट बन गया, स्थाविर और महासांघिक बन गया था। और तृतीय बौद्ध संगति में स्थाविर की जीत हो गया था। चतुर्थ बौद्ध संगति में हीनयान और महायान स्पष्ट से दो संप्रदाय में बट गया था।
हीनयान बुद्ध के उपदेश को माना और पाली भाषा का प्रयोग किया। महायान बुद्ध को भगवान मानकर पूजने लगे, मूर्ति बनाने लगे और संस्कृत भाषा का प्रयोग करने लगे। बुद्ध की मूर्ति सर्वप्रथम मथुरा कला में बनाया गया था। ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? इसका सही आंसर हो जाएगा बी, जमुना कहलाती है। ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जमुना नाम से जाना जाता है और गंगा को बांग्लादेश में पद्मा नाम से जाना जाता है। एक डायमंड में प्रत्येक कार्बन परमाणु में खाली स्थान से बंधे होते हैं। आंसर हो जाएगा डी, चार अन्य कार्बन परमाणुओं से बने होते हैं। कार्बन आवर्त सारणी के वर्ग चौदह में, यानी वर्ग चौदह का सदस्य है। कार्बन का सार्वभौमिक तत्व माना जाता है। डायमंड कार्बन का क्रिस्टलीय अपरूप है। गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया एवं प्रतिक्रिया। आंसर हो जाएगा बी, सदैव दो भिन्न वस्तुओं पर विपरीत दिशाओं में कार्य करती है। पानी की कमी के कारण कोशिका के संकुचित होकर कोशिका भित्ति से अलग होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? और इसका कहा जाता है डी, प्लाज्मोलिसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्लाज्मोलिसिस। प्लाज्मा झिल्ली जो होता है लाइपोप्रोटीन की बनी होती है। सी डबल ओ एस निम्नलिखित में किस क्रियात्मक समूह में उपस्थित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कार्बोक्सिलिक अम्ल का। किसका? कार्बोक्सिलिक अम्ल का है। तरल में प्रवाह का अद्वितीय गुण होता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी, गैस तथा द्रव तरल के समान व्यवहार करते हैं। तरल में प्रवाह का द्वितीय गुण होता है, यह कथन सही है कि गैस तथा द्रव तरल के समान व्यवहार करते हैं। द्रव तथा गैस तरल कहलाते हैं क्योंकि इनमें प्रवाहित होने की क्षमता होती है। द्रव तथा गैसों के कण गति करने के लिए स्वतंत्र होते हैं। अगला है, ध्वनि तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती है? आंसर हो जाएगा बी, अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंगे होती है। ध्वनि तरंगे जो होती है वो अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंगे है। इस बार के दरोगा बीपीएससी के पीटी में भी पूछा गया था। जब तरंग गति की दिशा मध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा के समानांतर होती है तो ऐसे तरंग को अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं। अनुप्रस्थ तरंग की गति की दिशा माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा के लंबता होती है, तो इस प्रकार के तरंगों को अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। ध्वनि एक माध्यम से दूसरे माध्यम से जाती है तो ध्वनि की चाल एवं तरंगदैर्ध्य बदल जाती है, जबकि आवृत्ति नहीं बदलती है। श्लेष्मा झिल्ली की सूजन को खाली स्थान कहा जाता है। आंसर हो जाएगा ए, ब्रोंकाइटिस कहा जाता है। श्लेष्मा झिल्ली को सूजन को ब्रोंकाइटिस कहा जाता है। ब्रोंकाइटिस को श्वास नली प्रभावित करता है। ब्रोंकाइटिस जो है श्वास नली को प्रभावित करता है। निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्रदूषण को वाहनों में उत्प्रेरक कन्वर्टर फिट करके नियंत्रित किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा बी, वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण को वाहनों में उत्प्रेरक कन्वर्टर फिट करके नियंत्रित किया जाता है। 50 माइक्रोमीटर से बड़े आकार वाले कणीय पदार्थों को फिल्टर करने तथा अलग करने के लिए साइक्लोन सेपरेटर या साइक्लोन कलेक्टर तथा बेट स्क्रबर उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। अगला है, जल किस प्रकार का संसाधन है? आंसर हो जाएगा ए, चक्रीय। जल चक्रीय संसाधन है। प्राकृतिक प्रक्रिया के तहत लगातार प्राप्त होने वाली ऊर्जा नवीकरणीय ऊर्जा कहलाती है।
नवीकरणीय में आता है सौर ऊर्जा, पवन, जल, वायु, भूतापीय, ज्वारीय। अनवीकरणीय में आता है कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक, परमाणु और सेल गैस। निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में हाइड्रोजन गैस के अणुओं के मध्य दूरी बढ़ेगी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दूसरा और तीसरा। कुछ हाइड्रोजन गैस का पात्र से रिसाव होने पर हाइड्रोजन गैस के पात्र का आयतन बढ़ाकर। आंसर हो जाएगा सी। अगला है त्रिभुज जो है वो मकान मालिकों का प्रतिनिधित्व करता है, आयत आयकरदाताओं का करता है। तो हमें बताना है क्या, अब ब्रिज जो है व्यापारियों को, तो बताना कि कितने व्यापारी करदाता तो है लेकिन मकान मालिक नहीं है। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ये बाईस। क्या हो जाएगा? बाईस। आंसर हो जाएगा सी। नीचे दिया गया है यदि संख्या तीन के पास है के नीचे फलक है तो उसी फलक पर कौन सी संख्या होगा। इसमें देखना है कि कॉमन कौन है, तो कॉमन यहाँ पर जो दिख रहा है वो एक है। इसी कॉमन से क्लॉकवाइज ले लीजिए दोनों में। यहाँ पर लिखते हैं पहले स्थिति में एक पाँच चार, दूसरे में क्या है एक तीन छः। करा तीन के पास है कि निचले में क्या होगा तो वो होगा पाँच। आंसर जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा बी। सुनील और मनोहर कैरम खेल रहे हैं। अगर सुनील उत्तर पूरब की ओर देखता है तो उसका प्रतिद्वंदी मनोहर किस दिशा में देखेगा? आंसर हो जाएगा ए, दक्षिण पश्चिम में देखेगा। अगला है दो फरवरी 2019 को शनिवार होगा, चार अक्टूबर 2019 को कौन सा दिन होगा? हमें ये देखना है। दो फरवरी से लेकर चार अक्टूबर तक के काउंट करना है। तो यहाँ पर फरवरी का कितने दिन हो गया बचा हुआ, तो छब्बीस हो गया। मार्च का इकतीस, अप्रैल का तीस, मई का इकतीस, जून का तीस, जुलाई का इकतीस, अगस्त के इकतीस, सितंबर तीस, और चार अक्टूबर तक पूछ रहा चार अक्टूबर। टोटल कुल दिन कितना हुआ दो सौ चौवालीस दिन। उसे सात से भागा देंगे तो हमारे पास जो शेष बचेगा वो कितना बचेगा, तो छः बचेगा। छः दिन बाद क्या पड़ेगा, तो वो पड़ेगा शुक्रवार। अगर शनिवार है तो छः दिन बाद क्या पड़ेगा, शुक्रवार। आंसर हो जाएगा हमारे पास हो जाएगा डी। एक सौ दस नंबर प्रश्न के आंसर हो जाएगा ए और एक सौ ग्यारह नंबर का हो जाएगा बी। सात व्यक्तियों के परिवार में बी ए का भाई है, ब्लड रिलेशन का प्रश्न है, इसे सोल्व कीजिएगा, आंसर हो जाएगा डी नेफ्यू। अगला है सात सदस्य है L H K T E J और आर ओलंपिक में यूएसए, चीन, कोरिया, फ्रांस, रूस, ऑस्ट्रेलिया और जापान देशों का प्रतिनिधित्व करते हैं। प्रत्येक सदस्य एक अलग खेल जैसे वॉलीबॉल, तीरंदाजी, राइफल शूटिंग, टेनिस, मुक्केबाजी, एथलेटिक्स, फुटबॉल में भाग लेता है। व्यक्तियों, देशों और खेलों का क्रम ऐसा होना आवश्यक नहीं है। अब यहाँ पर एक दिया हुआ है कि कौन किससे होगा। यहाँ पर जब एक बनाइएगा, एक तरफ सदस्य देश कर दीजिएगा, एक तरफ देश सदस्य कर लीजिएगा, एक तरफ देश, एक तरफ खेल कर लीजिएगा। इस तरह आप डिवाइड कर दीजिएगा। अगर एल है तो ये ऑस्ट्रेलिया का है, जैसा प्रश्न में करा, इधर ये एथलेटिक्स खेलता है। इसी तरह बांटिएगा, एच है जो जापान से है और ये मुक्केबाजी है। के की बात करते हैं तो ये हो जाएगा चीन से है और तीरंदाजी खेल खेलता है। इस तरह सभी को अगर कीजिएगा तो हमारे पास आंसर जो हो जाएगा जे का, तो वो हो जाएगा क्या, तो वो है रूस का है और वो क्या खेलता है, टेनिस खेलता है। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है लुप्त संख्या ज्ञात करना है। आइए देखते हैं, दो से तीन, फिर छः गया, फिर अठारह गया, फिर एक सौ आठ गया। यहाँ देखिए कि तीन गुना दो करते हैं तो छः आता है, छः गुना तीन करते हैं तो अट्ठारह आता है, अट्ठारह गुना छः करते हैं, छः कैसे हुआ, दो और तीन को गुना कर दिया, और एक सौ आठ से अब कितना हो जाएगा तो छः तिया अट्ठारह, मैंने अट्ठारह से अगर गुना करेंगे तो आठ हो जाएगा, एक सौ आठ गुना अठारह कितना हो जाएगा, उन्नीस सौ चौवालीस हो जाएगा। आंसर हो जाएगा डी। चलिए इसमें देखते हैं, तेईस सौ ग्यारह पैंतालीस सौ उनतीस गया था, कितना डिफरेंस है, बाईस सौ अठारह का है। और इससे इससे कितना डिफरेंट अगर करते हैं तो अगर हम बाईस सौ छब्बीस ऑप्शन के अनुसार देखते हुए करते हैं बाईस सौ छब्बीस का होगा, और एक में डिफरेंस होगा बाईस सौ चौंतीस का, यानी सब में प्लस आठ और जुटने के बाद डिफरेंस हो रहा है, तो आंसर जो हो जाएगा सड़सठ सौ पचपन, आंसर हो जाएगा डी। नीचे एक कथन दिया गया है, उस पर निष्कर्ष पे चलना है। कथन ये है, इसका जो निष्कर्ष होगा वो क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा डी। यदि 12 घंटे वाली घड़ी के दर्पण प्रतिबिंब तीन अनुपात पचपन बजे है तो वास्तविक समय क्या होगा। तो घड़ी के दर्पण प्रतिबिंब तीन के पचपन का वास्तविक समय क्या होगा, तो ग्यारह दशमलव छः जीरो से ग्यारह बज के साठ मिनट से घटा देना है, तीन बज के पचपन मिनट हमारे पास आ जाएगा आठ बज के जीरो पाँच मिनट, आंसर हो जाएगा ए। जानवी और परिणीता एक पंक्ति में सिरों पर खड़ी है जिसमें सभी विद्यार्थियों का मुख उत्तर दिशा की ओर है। जानवी और रवि के बीच केवल 26 विद्यार्थी खड़े हैं, रवि और परिणीता के बीच केवल 14 विद्यार्थी खड़े हैं। पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी खड़े हैं? अगर मान लिया कि इधर जानवी है, इधर रवि है, इन दोनों के बीच में कितना है, 26 लोग, इधर परिणीता है, इन दोनों के बीच 14 है, तो टोटल हो जाएगा कितना, छब्बीस प्लस चौदह प्लस तीन तो अपने लोग हैं, जानवी, रवि और परिणीता, टोटल कितना हो गया तैंतालीस। आंसर हमारे पास आ जाएगा ए। अगला है कूट भाषा में एबल को इतना लिखा गया है, हेयर को इतना लिखा गया, टूल को इतना लिखा गया, तो रेटेल को क्या लिखा जाएगा, तो डायरेक्टली जो है जितना जिसके स्थानीय मान दिया हुआ है उसी को अनुसार लिख दीजिएगा। आर का स्थानीय मान कितना है, तो यहाँ पाँच है, तो पाँच से शुरू हो जाएगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी। 120 का ब्लड रिलेशन का प्रश्न है, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, सी, पोती हो जाएगा। आवासीय क्षेत्रों के लिए केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा प्रस्तावित मानक शोर स्तर क्या है, और इसका आंसर हो जाएगा बी, 45 डेसिबल। आवासीय क्षेत्रों के लिए 45 डेसिबल, औद्योगिक क्षेत्र के लिए रात्रि समय 70, दिन के लिए 75, वाणिज्यिक क्षेत्र रात्रि के लिए पचपन, दिन में पैंसठ। आवासीय क्षेत्र में पैंतालीस रात में और दिन के समय पचपन। अशांत क्षेत्र में रात्रि के समय चालीस, दिन के समय पचास डेसिबल है। पशुपालन और पादप प्रजनन कार्यक्रम उदाहरण है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कृत्रिम चयन का। पशुपालन और पादप प्रजनन कार्यक्रम कृत्रिम चयन के उदाहरण है। कृत्रिम चयन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें मानव केवल उन लक्षणों या चरित्रों को चुनता है जो उनके वंश में स्थानांतरित हो जाते हैं। उत्परिवर्तन रासायनिक और विकिरण जैसे उत्परिवर्तित एजेंटों के कारण डीएनए अनुक्रम में अचानक परिवर्तन है। पुरानी किताबों में पन्नों के भूरे होने की प्रक्रिया को खाली स्थान कहा जाता है। आंसर हो जाएगा वो है बी, फॉक्सिंग। क्या कहा जाता है? फॉक्सिंग। पुरानी किताबों के पन्नों में भूरे रंग के होने की प्रक्रिया फॉक्सिंग कहलाता है। पुरानी किताबों का कागज भूरा सेलुलोज के ऑक्सीकरण से बना होता है। फॉक्सिंग के कारण विंटेज पेपर दस्तावेजों जैसे किताबों, पोस्टेज स्टंपों, प्रमाण पत्रों आदि पर धब्बा तथा उनका ऑक्सीकरण हो जाता है। क्षय रोग किसके कारण होता है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, जीवाणु के द्वारा होता है क्षय रोग। क्षय रोग माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु से होता है। निम्नलिखित में से किसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ तेरह एक है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्रोमियम का। क्रोमियम चौबीस के बोर के अनुसार इसका विन्यास जो है दो आठ बारह दो होना चाहिए, जबकि इसका वास्तविक इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास जो है वो होता है कितना? दो आठ तेरह एक होता है। निम्नलिखित में से क्या नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख खतरा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भंडारण और प्रकीर्णन। नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख खतरा भंडारण और प्रकीर्णन है। नाभिकीय ऊर्जा की हानि है, जैसे परमाणु ईंधन को ठंडा रखने के लिए बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी उस पर लगातार छोड़ा जाता है, यह पानी परमाणु प्रदूषित हो जाती है। परमाणु विकिरण से अनेक बीमारियां फैल रही है, जटिल एवं कार्सिनोजेनिक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। एक कार्बन क्रेडिट में खाली स्थान शामिल होती है। आंसर हो जाएगा ए, एक हज़ार किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड शामिल होता है एक कार्बन क्रेडिट में, एक हज़ार किलोग्राम। लैन काय की खोज के लिए डूपे को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला था? लैन काय, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में मिला था। लाइसोसोम अधिकतर जंतु कोशिकाओं में मुख्य रूप से एंजाइम अभिक्रियाएं करने वाली कोशिकाओं जैसे अग्न्याशय, यकृत, मस्तिष्क, थायराइड, गुर्दे आदि में पाए जाते हैं। लाइसोसोम को आत्मघाती थैलियाँ भी कहा जाता है। लाइसोसोम कोशिकाएं नष्ट होकर कैंसर के निर्माण में मदद करता है। भारी जल के नामकरण का आधार क्या है? आंसर हो जाएगा वो है बी, या प्रोटियम के स्थान पर ड्यूटेरियम का उपयोग किया जाता है, जो हाइड्रोजन का अपेक्षाकृत भारी समस्थानिक है। और भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो डी टू ओ होता है। भारी जल की खोज किसने किया था? तो ये यूरे ने किया था, उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में किया था। मवेशियों के मुंह फट रोग किस सूक्ष्म जीव के कारण होता है? इसका आंसर हो जाएगा सी, विषाणु सूक्ष्म जीव के कारण होता है। खुरपा और मुंह पक्का वायरस के द्वारा, गलघोंटू जीवाणु के द्वारा, गिल्टी रोग जीवाणु, थनैला जीवाणु, संक्रमण गर्भपात जीवाणु के द्वारा।
गंदे सार्वजनिक मूत्रालय में से निम्न गैस निकलती है, कौन सा गैस? आंसर हो जाएगा ए, अमोनिया गैस निकलती है। क्लोरीन फूलों को रंग को उड़ा देती है या दम घुटने वाली गंध की गैस है। कार्बन मोनोऑक्साइड को रक्त में घुलने की क्षमता सबसे अधिक होती है। अम्ल वर्षा में सल्फर डाइऑक्साइड सर्वाधिक भूमिका निभाता है। ऊर्जा के एक आदर्श पिरामिड में यदि हरे पौधे द्वारा 500 जूल सौर ऊर्जा ग्रहण की जाती है तो केवल खाली स्थान पौधों द्वारा अवशोषित करके रखी जाएगी, बाकी पर्यावरण में लुप्त हो जाएगी। इसका सही आंसर हो जाएगा सी, सिर्फ 5 जूल। ऊर्जा के आदर्श पिरामिड में यदि हरे पौधे 500 जूल सौर ऊर्जा ग्रहण करते हैं तो केवल 5 जूल पौधे द्वारा अवशोषित करके रखी जाती है, बाकी पर्यावरण में लुप्त हो जाती है। 10% के नियम के अनुसार जीवों के एक विशेष पोषी स्तर में प्रवेश करने वाली ऊर्जा का केवल 10% ही अगले ऊर्जा पोषी में स्तर में स्थानांतर के लिए उपलब्ध होती है। इसे अगर पौधे से टिड्डा में जाएगा, पौधे से टिड्डा में, पौधे से टिड्डा में, तो अगर इतना है 1 लाख जूल है तो जाएगा कितना, 10% इसका जाएगा, यानी इतना जूल ही जाएगा। फिर टिड्डा से मेढक में जाएगा तो कितना जाएगा, तो इसका अगर हम कहते हैं तो 1000 जूल जाएगा। और मेढक से सांप में कितना जाएगा तो वो जाएगा 100 जूल, और सांप से बाज में जाएगा तो वो जाएगा 10 जूल। यहाँ है, लेकिन यहाँ पर वो 10% का नियम नहीं लागू हुआ है। अगला है अभिक्रिया F E three plus plus E minus होगा एफ ई टू प्लस के लिए निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, और इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, तो वो हो जाएगा D, F E three plus और एफ ई टू प्लस दोनों अम्लीय मूलक कहे जाते हैं। आंसर हमारे पास हो जाएगा डी। जब एक पिंड को किसी तरल में पूरी तरह से या आंशिक रूप से डुबोया जाता है तो उस पर ऊर्ध्व दिशा में एक बल प्रयुक्त होता है जो उस पिंड द्वारा विस्थापित किए गए तरल के भार के बराबर होता है। यह किस नियम के द्वारा स्पष्ट होता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आर्किमिडीज के सिद्धांत यानी प्लवन के नियम के अनुसार होता है। एक कई बार प्रश्न पूछा जाता है, जब बर्फ पानी में तैरती है तो उसके आयतन का एक बटा दस भाग पानी के ऊपर रहता है, भाग जो होता है पानी के ऊपर रहता है, और नौ बटा दस भाग जो है पानी के नीचे रहता है। निम्नलिखित में कौन सा भारत का पहला अंतराग्रहिक अभियान था? इसका सही आंसर हो जाएगा बी, मंगलयान मिशन। कौन सा? मंगलयान मिशन। चलिए अब आइए देखते हैं वास्तुकार डिजाइन में क्या संबंध है जो ऑप्शन में है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, तो बी, दर्जी और सूट में। कथन एवं निष्कर्ष के प्रश्न है, सभी दुकानें जो है वो पार्क है। अगर ये दुकानें हैं तो सभी दुकानें जो है वो क्या हो जाएगा, पार्क है, ये पार्क हो जाएगा। अब कह रहा है कुछ दुकानें जो है वह स्कूल है, तो यहाँ पर हो जाएगा स्कूल। क्या हो जाएगा, स्कूल। आंसर हमारे पास आ जाएगा कुछ पार्क स्कूल है, बिल्कुल। कोई स्कूल पार्क नहीं है, गलत है। कुछ पार्क दुकान है, ये सही आंसर होगा ए। केवल एक और तीन अनुसरण करते हैं। अगला प्रश्न कथन एवं निष्कर्ष के है, आइए देखते हैं। कुछ जो पक्षी है वो बादल है, यहाँ पर कहते हैं कि ये पक्षी है और इसमें जो कुछ है वो क्या है, वो बादल है। वो कह रहा है घोड़ा पक्षी है, यहाँ पर बीच में क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा घोड़ा। क्या हो जाएगा, घोड़ा है। तो इससे तो हमें पूरी तरह क्लियर नहीं होता, यहाँ भी इस तरह भी तो बन सकता है, ये बादल है और ये हमारा जो आ रहा है वो क्या है, पक्षी है। और घोड़ा पक्षी है, ये कुछ भी तो हो सकता है, तो यहाँ पर घोड़ा हो जाएगा। एक और बन रहा है यहाँ पर बादल, ये पक्षी और ये घोड़ा, तीनों हो जाएगा। तो पहला निष्कर्ष एक क्या निकलता है कि कुछ बादल पक्षी है, तो हाँ कुछ बादल तो पक्षी, अगर हम इसमें भी देखते हैं बादल, पक्षी, घोड़ा, तो इसमें भी कुछ है, इसमें भी कुछ है, इसे तीनों फिगर में ये हो रहा है, तो ये तो बिल्कुल सही है। घोड़ा बादल नहीं है, अगर इसमें देखते हैं तो बादल नहीं है, इसमें देखते हैं तो बादल नहीं है, लेकिन इसमें बादल है, तो ये पूरी तरह स्टेटमेंट सही नहीं है, तो आंसर हमारे पास हो जाएगा ए। इन ऋतुओं को उस क्रम में व्यवस्थित करें जिस क्रम में भारत में मार्च से फरवरी तक आती है। आंसर हो जाएगा सी, सबसे पहले आती है बसंत, फिर गर्मी, फिर मानसून, फिर पतझड़, फिर सर्दी। अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार अगर सजाएंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा, वो हो जाएगा ए। 141 नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो आंसर हो जाएगा सी। 142 के अगर फिगर वाला है उसकी बात करते हैं तो आंसर होगा बी। 143 के कागज़ मोड़ने का है, उसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। 144 की अगर हम बात करते हैं तो आंसर हो जाएगा ए। 145 नंबर की बात करते हैं, फिर से कागज़ का मोड़ने का है, आंसर इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। 146 नंबर वाला दर्पण का है, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। एक सौ सैंतालीस नंबर की बात करते हैं, इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह पे है, क्या है तो पंद्रह माइनस ग्यारह करते हैं तो क्या हो जाता है चार, उसमें से स्क्वायर प्लस दो करेंगे चार सौ सोलह, कितना स्क्वायर प्लस चार सौ सोलह गुना दो कर देते हैं, सोलह गुना दो कितना हो जाएगा बत्तीस। उसी तरह सैंतीस माइनस बत्तीस करेंगे तो हो जाएगा पाँच, अब पाँच के स्क्वायर गुना दो करेंगे तो पचास, बिल्कुल सही है। इसी तरह अगर तीसरा देखेंगे तो अगर बयालीस माइनस ऑप्शन पर रख के जल्दी हो जाएगा कैलकुलेशन, ऑप्शन रखते हैं सात के स्क्वायर गुना दो करेंगे तो अंठानवे आ जा रहा है, आंसर हमारे पास जो आ जा रहा है वो हो जाएगा बयालीस। नीचे दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं, इसे जब काउंट करेंगे तो हो जाएगा अठारह त्रिभुज है। एक सौ उनचास का कितना हो जाएगा डी, और एक सौ पचास की बात करते हैं तो इसका भी आंसर हो जाएगा डी। ये था प्लेटफॉर्म के वॉल्यूम टू bihar ssc के प्रैक्टिस सेट। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।